उसके बाद हमने देखा कि जिया और pooja bhatt ने अपना लफड़ा सुलझा लिया। pooja bhatt जो है कल रात से ही जुट गई थी प्रयास में कि जिया को मुझसे बात करनी होगी तो बोल लेना कि आ जाना। फिर सुबह falaq के पास जाती हैं, जिया को मुझसे बात करनी होगी तो तुम उसको बोलना कि वो कर सकती है। उसके बाद फिर जो है जब falaq और जिया बैठे होते हैं तो फिर pooja bhatt वहां जाती है, जिया तुमको मुझसे बात करनी है तो तुम कर सकती हो, हम दिल से बात करेंगे, हार्ट टू हार्ट बात करेंगे और हम सब कुछ क्लियर करेंगे, क्योंकि मुझे नहीं पता मैं कल चली जाऊंगी तो हमारा लफड़ा क्लियर होना चाहिए। एक्चुअली पूजा जी आपको ये डर नहीं है कि आप कल चली जाएंगी, इतना तो मैं भी आपको जान गई हूँ, इतना हम भी जान गए भैया, हमको बेवकूफ ना बनाओ। आपको अपने जाने का डर नहीं था, आपको बात ये थी, पूरी प्रॉब्लम समस्या ये थी कि भाई वीकेंड का वार आने वाला है, तो ये जो लफड़ा आपने किया है अंदर ही अंदर आप भी जानती थी कि एक तो आप बिना मतलब की जिया पे बरसी हैं, पहली तो वो बात हो गई, कोई मुद्दा ही नहीं था। दूसरी बात ये कि आपने ऐसे ऐसे शब्द बोले हैं, इतना पर्सनल अटैक किया है जो अंदर से अब आपको खा रहा है कि भाई अगर ये बात जो है वीकेंड का वार में उठ गई, ये मुद्दा आ गया, तो फिर बात मुझ पर आ सकती है। तो क्यों ना अब यहाँ पे अपना बड़प्पन दिखाया जाए और एक बार फिर से जो मैनिपुलेट करने की, ओवर पावर करने की जो क्षमता है pooja bhatt में, उसका एक बार इस्तेमाल किया जाए। तो भाई क्यों ना ये लफड़ा वीकेंड का वार से पहले सेटल कर दिया जाए, ताकि जिसके साथ ये लफड़ा हुआ है वो ही आपके पक्ष में बोल डाले कि हमने तो भाई ये लफड़ा सुलझा लिया है। और ऐसा हुआ भी, जिया के साथ pooja bhatt ने अपना ये प्रॉब्लम सॉल्व किया, ये जो भी मुद्दा हुआ था सॉल्व किया। उसके बाद जब वीकेंड का वार में यहाँ falaq नाज को लेके अभिषेक जो है एग्जाम्पल दे रहे थे जिया और pooja bhatt के इस झगड़े का, जहां पे अभिषेक ने बोला कि मुझे बुरा लगा कि जब falaq और अविनाश दोनों सुन रहे थे, पूजा मैम ने यहाँ बहुत सारी गलत बातें बोली जिया के लिए, लेकिन एक ने भी स्टैंड नहीं लिया, बस बैठ के सुन रहे थे, क्योंकि ओपिनियन देना इनको आता ही नहीं है मुद्दे में। तो यहाँ पे pooja bhatt बोल पड़ी, अरे अरे जिया के साथ मैंने मुद्दा अपना सुलझा लिया है, अभिषेक आपको पता नहीं है कि हमारी कितनी लंबी बातचीत यहाँ पे हुई है। उल्टा अभिषेक को गलत ठहरा रही है बेबिका और मनीषा वाले मुद्दे में, जिस पर हम आगे बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे भाई pooja bhatt ने इसीलिए तो सारा मामला सुलझा दिया था ताकि कोई उनपे उंगली ना उठा पाए, और अगर उठाए तो उनके पास हो मैंने तो जिया के साथ सुलह कर ली है। तो भाई एक्चुअली वेरी चालाक ब्रो, pooja bhatt एक्चुअली बहुत चालाक है और बहुत चालाकी से अपना गेम खेल रही है। उन्होंने अपना रास्ता साफ कर लिया था पहले ही ताकि उन पर उंगलियां ना उठे। और तो छोड़ो, और तो कंटेस्टेंट क्या बोलेंगे, खुद जिया उन पे उंगली ना उठाए, सवाल ना उठाए वीकेंड का बारे में किसी भी तरीके से कि इन्होंने मेरे साथ ऐसा ऐसा किया है, क्योंकि उन्होंने सुलह ही उस लेवल पे जाकर की है, हाथ पकड़ के प्यार से।